तो आज ब्लैक मंडे देखने को मिल रहा है एंड ग्लोबल मार्केट में क्या हुआ आपके सामने, निकी क्रैश हो चुका है, कोस्पी यहाँ पर क्रैश हो चुका है एंड डाउ जोन्स आपके सामने हजार पॉइंट देखने को मिल रहा है नीचे, 1100 पॉइंट से ज़्यादा नीचे के साथ ओपन हुआ था, बट अभी थोड़ी सी रिकवरी हमें देखने को मिल रही है एंड इमरजेंसी रेट कट की डिमांड उठ रही है। यहाँ पर काफ़ी सारी बातें निकल के आ रही हैं कि Fed need to make emergency rate cut, अचानक से रेट कट आपको देखने को मिल सकता है किसी भी समय, किसी भी समय एंड मार्केट क्लोजिंग के बाद भी आपको देखने को मिल सकता है। तो ये थोड़े से यहाँ पर आसान नजर आ रहे हैं। 75 बेसिस पॉइंट को यहाँ पर जो है आपके सामने रेट कट के लिए रखा गया है कि इतना तो चाहिए ही है, इमरजेंसी रेट कट चाहिए, अदरवाइज जापान का जो हाल हुआ है वो पूरे ग्लोबल में आपको हाल होते हुए दिखेगा। अमेरिका में लगातार चिंता बढ़ रही है इस बात की एंड जेरोमी पावल को अब समझ में आ रहा होगा कि अब हो क्या चुका है। एंड 2008 को जो कि यहाँ पर नहीं लेने के लिए कहा है, 2008 जैसा यहाँ पर क्राइसिस जो है वो अब गवर्नमेंट भी यहाँ पर समझ रही है कि हो सकती है, इतना सीरियस मामला अब हो चुका है। एंड सीएनबीसी पे यहाँ पर जो होस्ट है रैन न्यूरर, यहाँ पर कहते हैं कि क्रिटिकल मूवमेंट चल रहा है भैया और यहाँ पर वेट नहीं कर सकते। आप इस बात को समझिए, 2008 को एक जोक की तरह मत लीजिएगा, इमरजेंसी रेट कट एक्सपेक्ट किया जाना चाहिए fed की तरफ से इस वक्त, जो कि यहाँ पर पूरे ग्लोबल में एक, एक हड़कंप समझ चुका है। एंड आप देखिए थोड़ी सी रिकवरी तो है, बट नैस्डैक का हाल देखिए आपके सामने हल्का सा एनवीडिया रिकवर हुआ, थोड़ा सा इधर उधर हो रहा है, बट क्लोजिंग कहां पर होगी ये देखने वाली बात होगी। fed रेट कट करेंगे इमरजेंसी या नहीं करेंगे। एंड इवन हमारा यहाँ पर जो है आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी शुरुआत हो चुकी है, कल से यहाँ पर शुरुआत हो जाएगी एंड 8 अगस्त को आपके सामने डिसीजन आएगा और उसका एक रब ऑफ इफेक्ट बहुत बड़ा पड़ना है। एंड 8 अगस्त तक अगर ये हाल ऐसा रहा, यानी कि रेट कट अगर नहीं आए, तो मजबूरन कहीं ना कहीं आरबीआई गवर्नर को भी यहाँ पर रेट कट नहीं करने पड़ेंगे, कहीं ना कहीं एकदम सेम जो थे वैसा ही यहाँ पर रखना पड़ेगा। बट मैं आपको बता दूं आज की बेसिस पर क्लोजिंग देखिए, डाउ जोन्स की क्लोजिंग कहाँ पर हो रही है, नैस्डैक की क्लोजिंग कहाँ पर हो रही है, क्योंकि आज ना जो निकेई में हुआ वो आपके सामने डाउ जोन्स के अंदर भी यानी कि यूएस मार्केट में भी आपको देखने को मिल सकता है। यूएस मार्केट कहीं दूर का नहीं रह सकता, आप ये समझिए जापान का मार्केट अगर क्रैश हुआ है तो वो यूएस के अंदर तुरंत ही आएगा, जो कि इतना ग्लोबल लीडर यहाँ पर है। सो that अभी हम लोग को ये समझना है कि nifty के अंदर नेगेटिव होना है या नहीं होना है। जब तक यहाँ पर ना आपके सामने 50 डेमा है, यानी कि 24,800 यानी कि 23,850, जब तक ये लेवल टिका हुआ है nifty के अंदर तब तक टेंशन की कोई बात नहीं है। एंड अगर ये टूटता भी है तो आपके सामने जो ट्रेंड लाइन एक लंबे टाइम से चल रही थी, जनवरी से ट्रेंड लाइन चल रही है एंड इसी चैनल से बाहर निकला nifty और लगातार एक हाई की तरफ गया, तो अभी हम जो है वो दोबारा उस चैनल के लाइन को जो है वो टच करने आ रहे हैं और वो लेवल आता है 23,650। वैसे तो 23,670 है बट 10-20 पॉइंट इधर उधर हो जाता है, सो that इसीलिए 23,650 जब तक ये स्क्रीन पर 23,650 एंड 23,850 जब तक ये स्क्रीन पर दिख रहे हैं तब तक टेंशन मत लीजिए। ये जो गिरावट हुई है वो अचानक से रिकवर भी कर जाएगी।
काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर क्योंकि भड़बड़ी हो चुकी है एंड ऐसे में समझना काफ़ी मुश्किल होता है। बट मैं आपको बता रहा हूँ कि अभी भी पॉजिटिव रहना है जब तक तेईस हज़ार छः सौ पचास, तेईस हज़ार आठ सौ पचास ये दो लेवल टिके हुए हैं, ये दो सौ रुपये की रेंज जो है ना वो टिकी हुई है nifty के अंदर, तब तक टेंशन नहीं लेना, ये बहुत मजबूत सपोर्ट है। एंड इस बीच अगर कुछ हो गया ना रेट कट जैसा या कुछ बात भी अगर चल पड़ी तो यहाँ से रिकवरी, सॉलिड रिकवरी देखने को मिलेगी एंड अचानक से वो ब्यूटीफुल रिकवरी यहाँ पर मार्केट में आ जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि gap up के साथ ओपन हो गए भैया, चार परसेंट ऊपर यहाँ पर ओपन हो गया। तो ये सारी चीज़ें भी सिनेरियो हो सकता है, लेकिन जब तक ये लेवल टिके हुए हैं तब तक आपको यहाँ पर नेगेटिव नहीं होना चाहिए। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। नज़र रखिए डाउ जोन्स कहाँ पर क्लोजिंग हो रही है, सभी की नज़रें जो है वो वहीं पर टिकी हुई हैं। एंड देखते हैं दो दिन बाद तो अपना यहाँ पर जो है रेट कट होगा या रेट सेम रहने वाला है, तो ये सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। तो अब दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।